हेलो एवरीवन, welcome back. कैसे हैं आप लोग? आशा करते हैं आप लोग बहुत अच्छे होंगे। डियर स्टूडेंट्स, आज का हमारा ये लेक्चर आपके चैप्टर प्रतिस्थापन द्वारा समाकलन अर्थात Integration By Substitution का सेकेंड लेक्चर होने वाला है। आइए डियर स्टूडेंट्स, फटाफट से आज के इस लेक्चर को स्टार्ट करते हैं। लेक्चर को स्टार्ट करने से पहले आप सभी लोगों को बता दें कि अगर आप सभी लोगों के पास लगभग 40 टू 45 मिनट का टाइम है तो इस लेक्चर को कंटिन्यू करिए, नहीं तो अभी ही स्किप कर दिए, क्योंकि आज के लेक्चर आप सभी लोगों के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। आज के इस कंप्लीट लेक्चर को देखने के बाद आप सभी लोग इस चैप्टर की बहुत ही इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चीज़ें आप सभी लोग सीखेंगे, जिसका यूज करते हुए हम लोग क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। तो आइए डियर स्टूडेंट्स, फटाफट से लेक्चर को स्टार्ट करते हैं। सेकेंड लेक्चर है, इसमें हम टाइप सेकेंड के बारे में बात करेंगे। अगर आपको याद हो तो प्रीवियस लेक्चर में हमने प्रतिस्थापन में टाइप फर्स्ट के बारे में डिस्कस किया था। टाइप फर्स्ट में हमने आपको बताया था कि इसमें हम लोग ये देखो F A X plus B type के जो फंक्शंस होते हैं उन्हें कैसे इंटीग्रेट करते हैं, तमाम एग्जाम्पल्स लेते हुए, और हमने आपको वहां पर क्वेश्चन सॉल्व कराते हुए समझाया था और टास्क भी दिया था, और उसको आप सभी लोगों ने, बहुत कम लोगों ने कंप्लीट किया था। लेक्चर के लास्ट में मैं कुछ टास्क देता हूं तो सभी लोग इस चीज़ को ध्यान दिया करें, लास्ट में टास्क जरूर कंप्लीट किया करें। आज हम लोग सेकेंड टाइप डिस्कस करने वाले हैं। इन सेकेंड टाइप्स में आपको फोर टाइप्स यहाँ देखने के लिए मिलेंगे। इन फोर के फोर टाइप्स को मैं आपको समझाऊंगा, इनका यूज करते हुए किस तरीके से हम डायरेक्ट किसी का इंटीग्रेशन लिख सकते हैं। साथ ही साथ इनके बिहाफ पर एक एक दो दो एग्जाम्पल लेकर के आप सभी लोगों से बेहतर तरीके से यहां पर क्लियर करने का प्रयास करूंगा, आपको सब कुछ समझ में आएगा। आइए समझते हैं फर्स्ट टाइप यहां जो है टाइप सेकंड का फर्स्ट टाइप, यहां लिखा है F dash X upon F X type. पहले आप ये समझो कि जैसे भैया यहां जो एफ डैश एक्स लिखा है तो एफ डैश एक्स का मतलब है d by d x of f x, मतलब ये जो एफ एक्स है इस एफ डैश एक्स का मतलब इस एफ एक्स का डिफरेंशियल कोफिशिएंट लिखा हुआ है। इस चीज को आप ध्यान रखिएगा, इंटीग्रेशन में ये नोटेशन हम लोग सदैव से यूज करेंगे। तो हमें ये सीखना है कि अगर हमें कोई ऐसा फंक्शन मिल जाए जिसमें एफ डैश एक्स लिखा हो और नीचे क्या लिखा हो एफ एक्स और डी, इस तरह का अगर क्वेश्चन हमें मिलेगा तो इसको हम सभी लोग कैसे सॉल्व करेंगे। इसका मतलब क्या है सर, डिनोमिनेटर में हर में कोई फंक्शन होगा, अंश में जो फंक्शन लिखा हुआ होगा वो हर का डिफरेंशियल कोफिशिएंट होगा, हर का अवकल गुणांक होगा। तो उस सिचुएशन में हम इसको किस तरीके से इंटीग्रेट करेंगे ये हमें यहां समझना है। आइए समझाते हैं। इस केस में क्या करना होता है, मेथड सीखिएगा, फिर एग्जाम्पल के माध्यम से क्लियर करूंगा। मेथड क्या होगा, F x is equal to T यहां पर सब्सटीट्यूट किया जाएगा। F x is equal to T यहां पे क्या करेंगे, सब्सटीट्यूट, और इसे हम करेंगे डिफ्रेंशिएट। अब जब इसे आप डिफ्रेंशिएट करेंगे तो एफ एक्स का डिफ्रेंशिएशन एफ डैश एक्स आएगा और यहाँ डी एक्स आएगा और डी टी आएगा।
इतनी बात समझ में आई? तो इस टाइप के क्वेश्चन में होता क्या है कि जब इस डिनोमिनेटर को हम t से रिप्लेस करते हैं, सब्स्टिट्यूट करते हैं और उसे डिफरेंशिएट करते हैं, तो ये चीज पूरा हमारा dt। देखो ध्यान से, ये f dash x d x जो है इसके प्लेस पे क्या आ गया, dt। देयरफॉर आप यहां जब देखेंगे तो f dash x upon f x d x जो है वो हमारा क्या हो जाएगा, f dash x d x d t हो चुका है। तो यहाँ dt और यहाँ इसको t माने तो one upon t d t हो जाएगा। इसको हम ऐसे लिखेंगे वन अपान टी और dt। अब वन अपान टी का इंटीग्रेशन करना सबको आता है, log mod of t plus में c, log mod of t plus में, अब टी की वैल्यू क्या होगी, एफ एक्स होगी, तो आंसर आ जाएगा कितना, log mod of f x और प्लस में सी। ये आप सभी लोगों का यहां पर क्या होगा आंसर। ये होता है मेथड इस तरह के फंक्शन को इंटीग्रेट करने का, जब डिनोमिनेटर में फंक्शन लिखा होगा और न्यूमरेटर में उस फंक्शन का डेरिवेटिव या डिफरेंशियल कोएफिशिएंट या अवकल गुणांक लिखा होगा तब। अभी देखना इस कंसेप्ट का यूज करते हुए कुछ हम लोग डेरिवेशन भी यहां करेंगे, आप बेहतर तरीके से समझिए। आइए मैं आपको एक एग्जाम्पल के माध्यम से यहां स्पष्ट करके दिखाता हूं। एग्जाम्पल समझिए, जैसे हमें यहां करने की आ जाए two x upon one plus x square. देखो ध्यान से, यह क्वेश्चन है, हमें इसको सॉल्व करना है। अब देखो ध्यान से डियर स्टूडेंट्स, यहां जो डिनोमिनेटर में लिखा means one plus x square लिखा हुआ है, डायरेक्ट इसे आप इंटीग्रेट कर सकते हो क्या? नहीं कर सकते हो। लेकिन देखो अगर one plus x square equal to t substitute करोगे, मैं बार बार बोल रहा हूं कि इस चैप्टर में सब्स्टिट्यूशन होता है, वैल्यू पुट करी जाती है, माना नहीं जाता। एग्जाम में लिख दोगे तो नंबर कट सकता है और ज्यादातर लोग मान लेते हैं, लेट करके सॉल्व करते हैं। तो वन प्लस एक्स स्क्वायर की जगह पे अगर टी सब्स्टिट्यूट करोगे, इसको डिफ्रेंशिएट करोगे तो यही आएगा। इसका मतलब ये एफ डैश एक्स है और ये हमारा क्या है, एफ एक्स। इसी टाइप का क्वेश्चन हुआ कि नहीं हुआ? तो हम देखिए इसको जब सॉल्व करेंगे, अगर हम इसका डायरेक्ट आंसर लिखना चाहें तो क्या आएगा बताओ, log mod of one plus x square plus c, यही आंसर आएगा। ये देखो लॉजिक बताएगा ना, एफ एक्स आता है जब ऊपर एफ डैश एक्स लिखा होगा, तो ये डायरेक्ट आंसर हम लोग लिख सकते हैं। लेकिन हम क्या करेंगे, इसको सॉल्व करेंगे। कैसे करेंगे देखिए, या लिखेंगे substituting one plus x square equal to t, differentiate करोगे two d x is equal to d t. अब ये देखो टू डी एक्स पूरा क्या हो गया, डी टी हो गया। देयरफॉर ये आपका two x upon one plus x square d x जो है, अब इतना पूरा डी टी हो गया, तो ये क्या बचा, one upon t d t बचा। वन अपान टी का इंटीग्रेशन करोगे तो log mod of t plus c आएगा। अब टी के प्लेस पे कितना रखा जाएगा, जो लेट किए थे, तो क्या हो जाएगा बोलो, log Mod of one plus x square plus c. तो ये जो यहां पर आपको समझाया गया ये लॉजिक था, ये फार्मूला था जिसको आपको ध्यान रखना है। कभी जरूरत पड़ेगी तो बिना हम लोग इस लॉन्ग मेथड का यूज किए, without using this long method we can write directly the result. हम डायरेक्टली रिजल्ट को लिख सकते हैं अगर आपको ये कंसेप्ट पता होगा तो। मुझे पूरा भरोसा है आप इसको काफी हद तक समझ पाए होंगे। अभी इस लॉजिक का यूज करते हुए, इस लॉजिक का यूज करते हुए हम लोग tan x और cot x के फार्मूले का डेरिवेशन भी करने वाले हैं और उसको भी हम लोग बेहतर तरीके से सीखने वाले हैं। अभी उसी का यूज होगा, लेकिन अभी टाइप वाइज टाइप करके हम यहाँ बढ़ते चलते हैं और चीज़ों को आप सभी लोगों को समझाते चलते हैं। इसको फटाफट से डियर स्टूडेंट्स नोट करिएगा। एक ही एग्जाम्पल अभी मैंने यहाँ पर लिया है, अगर आप चाहें तो एक एग्जाम्पल और लेकर के मैं आपको समझा देता हूँ। देखो कैसे, एक एग्जाम्पल और देख लीजिए। Integration of e to the power x upon one plus e to the power x, देख रहे हैं। अब इसको डिफ्रेंशिएट करने पर यही आएगा, इसका मतलब न्यूमरेटर में डिनोमिनेटर का डिफरेंशियल कोएफिशिएंट लिखा हुआ है। तो मुझे आप तुरंत बता सकते हैं कि सर इसका आंसर जो आएगा ना वो log mod of one plus e की पावर x प्लस सी यही आएगा। सॉल्व करने का मेथड क्या होगा सर, सब्सटीट्यूट करेंगे, सब्सटीट्यूट वन प्लस ई की power x is equal to t, तो ई की पावर x dx equal हो जाएगा dt। ये सारी वैल्यू जब ला के पुट करोगे तो ये one upon t d t हो जाएगा। फाइनली आपको मिलेगा log mod of t plus c, t की वैल्यू रख दोगे log mod of one plus e to the power x plus c, और यही आप सभी लोगों का क्या हो जाएगा आंसर। ये फर्स्ट टाइप था। टाइप सेकंड का फर्स्ट टाइप था जिसको हमने अच्छे से एक्सप्लेन भी किया है डियर स्टूडेंट, साथ ही साथ उसके बिहाफ पर एग्जाम्पल भी कवर करके आप सभी लोगों को दिखाया है। I hope आप सभी लोगों को ये फर्स्ट टाइप समझ में आ गया होगा। फर्स्ट टाइप समझ में आ गया ना, बाकी सारे टाइप चुटकियों में समझोगे। लेक्चर बहुत इंपॉर्टेंट है, कुछ इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट रिजल्ट भी यहां डेराइव होने वाले हैं, सो इसको ध्यान से समझ चलना। तो पहला टाइप क्लियर हो गया, इसको हम यहां से इरेज करते हैं और चलते हैं सेकेंड टाइप की तरफ। बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट लेक्चर है, कॉपी और पेन सभी लोग लेकर के बैठेंगे मेरे प्यारे बच्चों। कॉपी और पेन आप सभी लोगों के पास होनी चाहिए और लेक्चर को कंप्लीट देखेंगे तभी लाभ मिलेगा, ठीक ना। लेक्चर को कंप्लीट देखेंगे तभी लाभ मिलेगा। अच्छा, कई सारे स्टूडेंट्स हमारे कमेंट सेक्शन में कमेंट करते हैं कि सर क्लास को थोड़ा बड़ा किया जाए, एक घंटे डेढ़ घंटे की क्लास करी जाए। डियर स्टूडेंट्स, क्लास का जो मानक है वो 40 टू 45 मिनट है, उस मानक पे ही हमेशा काम करना है। खासकर मैथमेटिक्स में सारा काम टीचर ही नहीं करता मेरे प्यारे बच्चों। जब तक आपकी कॉपी और पेन यूज नहीं होगी तब तक आपको मैथमेटिक्स नहीं आएगी। 40 मिनट में हम कंप्लीट कंसेप्ट, कंप्लीट लॉजिक, उसके बिहाफ पर कुछ क्वेश्चंस आप सभी लोगों को सॉल्व करा देते हैं। अब आप सभी लोगों को उसका यूज करते हुए ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करने की आवश्यकता है। जितनी ज़्यादा अच्छी प्रैक्टिस करेंगे उतना आपको आएगा। अगर सारे क्वेश्चन मैं ही सॉल्व करा दूंगा और आप प्रैक्टिस नहीं करेंगे तो उस समय आपको प्रॉब्लम हो सकती है, ठीक है। इसलिए सेल्फ स्टडी पर भी आप सभी लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा फोकस करने की आवश्यकता है। तो आइए चलते हैं सेकेंड वाले टाइप पर और देखते हैं यहाँ पर क्या लॉजिक होगा।
इसको मैं रिजल्ट के फॉर्म में लिख दे रहा हूं। इसका रिजल्ट हमारा आ गया है log mod of f x plus c. ये हमने जान लीजिए फर्स्ट वाले टाइप का डेरिवेशन कर दिया है और हमें ये रिजल्ट मिल गया है, ठीक ना। अब आइए सेकेंड वाला देखिए, इसमें क्या है, डिनोमिनेटर में यहां पर भी फंक्शन होगा लेकिन उस फंक्शन की कुछ पावर भी लगी होगी, वही है, और ऊपर उसका डेरिवेटिव लिखा होगा, ऊपर उसका डेरिवेटिव लिखा होगा। आसान है, आइए समझाते हैं सभी लोगों को। देखिए इसमें क्या है हमारे पास, ये जो सेकेंड टाइप है ये ऐसा होगा, मतलब एफ डैश एक्स होगा और नीचे एफ एक्स है लेकिन इसकी पावर भी लगी हुई है इस तरीके से। तो वर्क एकदम सेम टू सेम वैसा ही होगा, मैं आपको समझाते चल रहा हूं, आप समझते चलिएगा। जैसे यहां भी क्या करेंगे, सब्सटीट्यूट करेंगे, substituting f x is equal to t, substitute करोगे, डिफ्रेंशिएट करोगे तो f dash x d x equal क्या आएगा, डी टी आएगा। ये सारी वैल्यूज ला के जब यहां पुट करेंगे देन आप क्या पाएंगे, जरा देखें, यहां आपको मिलेगा f dash x upon f x to the power n d x equal, अब ये देखो f dash x d x d t हो गया तो वन अपान, अब इसको टी लिख गए तो टी की पावर एन और क्या हो जाएगा, डी टी हो जाएगा। अब जो वहां पर वन अपान टी फार्मूला बन गया था ये वन अपान टी की पावर एन बन रहा है, तो ऊपर जाके टी की पावर माइनस एन और डी टी हो जाएगा। अब टी की पावर एन वाले कंसेप्ट से इसे हम इंटीग्रेट कर लेंगे, जब इंटीग्रेट करेंगे तो क्या मिलेगा बोलो, minus <coughs> t to the power, ध्यान दीजिएगा आराम से समझते चलिएगा डियर स्टूडेंट्स, क्या बचेगा यहां पर, t to the power minus n plus one upon minus n plus one plus में सी। यही आप सभी लोगों का यहाँ पर क्या हो जाएगा, रिजल्ट हो जाएगा। अब अगर आप चाहें तो टी की जगह पे एफ एक्स रख दें तो यहाँ हो जाएगा f x whole to the power minus n plus one upon minus n plus one plus c. यही आप सभी लोगों का यहाँ पर क्या हो जाएगा, रिजल्ट हो जाएगा। देखो दोनों में सेम ही है, उसमें भी डिनोमिनेटर में जो फंक्शन लिखा था, न्यूमरेटर में अर्थात अंश में उसका डेरिवेटिव लिखा था, इसमें भी हर में जो फंक्शन लिखा है अंश में उसका क्या लिखा हुआ है, डेरिवेटिव लिखा हुआ था। बस यहां पर प्रतिस्थापन करने पर दूसरा फार्मूला बना है x की पावर n वाला, वहां पर दूसरा बन रहा था। बिना एग्जाम्पल के आपको समझ में नहीं आएगा। एक छोटा सा एग्जाम्पल लेकर के आपके साथ डिस्कस करते हैं कि एग्जाम्पल देखिएगा, यहां पर देखिएगा आप सभी लोग एग्जाम्पल। जैसे हम लिख दें cos x upon sin to the power five x d x, ठीक, यहां देखिएगा इसे हमें क्या करना है, इंटीग्रेट करना है और हमें बताना है कि इसका आंसर कितना आएगा। अब जो कंसेप्ट मैंने आपको सिखाया उसकी हेल्प से इसका डायरेक्ट आंसर जानते हैं क्या आएगा। देखो ध्यान से, अभी करोगे तो साइन की power minus five plus one, इसका मतलब माइनस फोर एक्स हो जाएगा, अपान में माइनस फोर प्लस सी, यही इसका आंसर अगर आप डायरेक्ट लिखना चाहें तो। लेकिन अगर हम इसे सिंप्लीफाई करना चाहें, इसे सॉल्व करना चाहें तो कैसे करेंगे, आइए जरा समझते हैं। इसको हम लोग सॉल्व करके देखते हैं, ठीक ना। सॉल्व कैसे करेंगे, यहां लिखेंगे सब्सटीट्यूटिंग, क्या सब्सटीट्यूट करना है, sine x is equal to t. Differentiate करोगे तो क्या आएगा, cos x d x is equal to d t आएगा। तो देयरफॉर ये सारी वैल्यूज आप जरा देखेंगे, cos x upon sine to the power five x d x equal cos x d x d t हो गया, तो यहाँ हो गया डी टी अपान यहाँ हो गया टी की पावर फाइव, ऊपर जाएगा तो t to the power minus five d t होगा। इंटीग्रेट करेंगे तो t to the power minus five plus one upon minus five plus one, तो t to the power minus four upon minus four plus c. अब t की वैल्यू क्या थी, किसको आपने यहाँ पे सब्सटीट्यूट किया था, साइन एक्स को, तो देखो यहाँ हो जाएगा साइन की power minus four x upon minus four plus में सी। आप देख पा रहे होंगे कि आपको वही रिजल्ट मिला है जो हम सभी लोगों ने यहाँ पर डायरेक्ट लिख दिया था। तो ये है इसका लॉजिक, ये है कंसेप्ट, आपको समझ आया होगा। इसको फटाफट से आप सभी लोग नोट करिए। और अभी तक जो दो रिजल्ट हम लोग सीख चुके हैं उसको हम यहाँ पर लिखते हैं। ध्यान से समझते चलना डियर स्टूडेंट्स, लेक्चर बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, बहुत ही डिटेल में हर एक कंसेप्ट को आपको सिखाने का प्रयास कर रहा हूं। अगर आप दिमाग लगा रहे होंगे तो आपको 100% समझ में भी आ रहा होगा, इस बात की भी गारंटी है। आइए थोड़ा देखते हैं कि हम लोगों ने क्या क्या यहाँ पे फाइंड किया। नंबर पहला, आप पढ़ चुके हो कि अगर यहाँ एफ डैश एक्स है और डिनोमिनेटर में एफ एक्स है, तो इसको सॉल्व करने पर हमें log mod of f x plus c मिलेगा। डायरेक्ट रिजल्ट हम इसको याद रख सकते हैं। अगला हमने देखा कि यहाँ अगर एफ डैश एक्स है और यहाँ f x to the power n लगा हुआ है, तो इसको सॉल्व करने पर आपके पास f x to the power क्या मिलेगा, माइनस एन प्लस वन मिलेगा, अपान में माइनस एन प्लस वन मिलेगा, प्लस में सी मिलेगा। ये दो इंपॉर्टेंट रिजल्ट हम लोग यहाँ पर डिस्कस कर चुके हैं, उनको समझ चुके हैं। और साथ ही साथ देखो, जब टाइप वाइज जो बेहतर तरीके से समझोगे ना, तो बाद में धीरे धीरे करके हमारे दिमाग में जबरदस्त आइडियाज बनने लगते हैं, फिर हमें क्वेश्चंस को सॉल्व करने में प्रॉब्लम नहीं होती है। अब आइए जरा हम इसकी बात करते हैं, अगले टाइप की बात करते हैं। ये जो हम लोग थर्ड टाइप यहाँ पे लिखे हुए हैं, इसको जरा देखते हैं। यहाँ पे क्या है, एफ डैश एक्स है इंटू एफ एक्स है डी एक्स, सब एक दूसरे से मिलते जुलते ही हैं, लेकिन अलग अलग करके सबको दिखाना हमारी जिम्मेदारी है। अगर हम चाहें ना तो एक ही बार में सब समाप्त हो जाएगा, लेकिन हर एक टॉपिक पर हर एक चीज पर चर्चा करनी जरूरी है।
समझ में आ रहा है ना? तब आगे चल के आपको दिक्कत नहीं होगी। तो एफ एक्स, यहाँ पे एफ डैश एक्स होगा, ध्यान देना, यहाँ पर क्या है f dash x into f x, मतलब यहाँ पर जो डेरिवेटिव इसका है, डिफरेंशियल कोएफिशिएंट जो है वो इसके मल्टीप्लाई में ही दिया गया है। तो इसको हम लोग कैसे करेंगे, देखो यहाँ पर भी सब्सटीट्यूट करेंगे, सब्सटीट्यूट करेंगे f x is equal to t. जब इसको आप डिफ्रेंशिएट करोगे तो f dash x d x equal कितना मिलेगा बोलो, डी टी मिलेगा। अब ये और ये मिलके क्या हो गया, डी टी और एफ एक्स को ले लिए हैं टी, देयरफॉर ये आपका देखो ध्यान से f dash x into f x d x जो है हमारा हो कितना गया, देखो f x f dash x d x d t हो गया पूरा, और इसको टी तो क्या हो जाएगा टी डी टी। अब इसका इंटीग्रेशन क्या आएगा, t square by two plus c. अब टी का मतलब कितना, एफ एक्स, तो फाइनली आपको क्या मिल जाएगा, एफ एक्स का whole square by two plus में सी। ये आप सभी लोगों को यहां पर क्या मिल जाएगा, रिजल्ट मिल जाएगा। मैं आपको समझाता हूं क्वेश्चन, देखो ध्यान से सभी लोग। जैसे मान लीजिए इंटीग्रेशन करने के लिए आ जाए, इंटीग्रेशन करने के लिए सभी लोग को मान लीजिए यहां पर दे दिया जाए, ध्यान दो सभी लोग भैया, जैसे आ जाए आपके पास कॉस एक्स आ जाए इंटू साइन एक्स आ जाए, इसे हमें क्या करना हो, इंटीग्रेट करना हो, तो इसको हम मानेंगे तो यही तो आएगा, समझ में आ रहा। अगर इसका हम डायरेक्ट आंसर लिखना चाहें तो जानते हो क्या आएगा, ये एफ एक्स है तो इसी का square means sine square x by two plus c, ये इसका आंसर आएगा जो मैं डायरेक्ट लिख सकता हूं, समझ में आ रहा है। तो अब इसको अगर हम सॉल्व करना चाहें बाई प्रोसेस तो कैसे करेंगे बोलो, यहां लिखेंगे सब्सटीट्यूटिंग, सब्सटीट्यूट करोगे क्या, sine x is equal to t, तो क्या आएगा बोलो, cos x d x is equal to d t आएगा। देयरफॉर ये आपके पास जो लिखा हुआ है cos x into sine x d x, ये हमारा इक्वल कितना हो जाएगा, टी डी टी हो जाएगा। तो t square by two plus c, अब टी किसको लेट किए थे, साइन एक्स को, तो हो जाएगा आपका sine square x by two plus c, ये आपका डायरेक्ट रिजल्ट यहाँ पर हो जाएगा। तो ये हमारा जो थर्ड वाला रिजल्ट था उसको मैंने आप सभी लोगों को समझाया। अब कुछ लोग सोचेंगे सर यहाँ कॉस एक्स को लेट कर लें तो साइन एक्स, इसका डिफरेंशिएट माइनस साइन एक्स आएगा, तो वैसे भी आप सभी लोग कर सकते हैं, बाद में सॉल्व होने पर रिजल्ट आप सभी लोगों का वही आ जाएगा, उसके लिए आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, आंसर वही आएगा। तो ये आप लोगों ने थर्ड टाइप सीखा, समझा। अभी जितना ज्यादा बेहतर तरीके से करते चलोगे ना भैया, उतने अच्छे से तरीके से आप सभी लोगों को समझ में आता चलाएगा। सारे कंसेप्ट मैं यहाँ बेहतर तरीके से क्लियर करते चल रहा हूँ, समझाते चल रहा हूँ, समझते चलिए। थर्ड टाइप क्या सीखा आपने, f dash x into f x अगर लिखा हुआ है तो इसका जो रिजल्ट मिलेगा वो एफ एक्स का होल स्क्वायर मिलेगा बाई टू मिलेगा प्लस सी। मैं इन सभी चीजों को सॉल्व कराते चल रहा हूं, उनके बिहाफ पर एग्जाम्पल कराते चल रहा हूं, साथ ही साथ उनका डायरेक्ट रिजल्ट भी यहां लिखाते चल रहा हूं। अगर आपके एग्जाम एमसीक्यू हुआ, बहुविकल्पीय प्रश्न हुआ, तो ये चीजें जो मैं आपको बता रहा हूं ना, ये रामबाण का काम करेंगी, डायरेक्ट आंसर आप सभी लोग लिखेंगे। वैसे भी ये सारे फार्मूले आपके लिए बहुत ही ज्यादा हेल्पफुल होंगे। अब आइए हम आपको समझाते हैं फोर्थ टाइप। देखिए फोर्थ टाइप हमारा क्या है भाई, फोर्थ टाइप में हम देखें तो यहां हमारे पास लिखा है f dash x into f x to the power n d x. ये तो उसी की तरह है, जो डिनोमिनेटर था वो यहाँ मल्टीप्लाई में आ रहा है। तो जब इसको सॉल्व करेंगे तो यहाँ भी हम लोग सब्सटीट्यूट करेंगे, सब्सटीट्यूट करेंगे f x is equal to t, differentiate करेंगे f dash x d x equal कितना आएगा डी टी। अब ये सारी वैल्यू यहाँ जब रखेंगे, therefore f dash x into f x to the power n d x, पूरी जब वैल्यू ला करके रखोगे तो ये देखो f dash x d x d t हो जाएगा और ये t to the power n d t होगा। इसको इंटीग्रेट करोगे तो t to the power n plus one upon n plus one plus c. अब टी की वैल्यू ला के पुट कर दो, वही एफ एक्स हो जाएगा। तो f x to the power n plus one upon n plus one plus में सी आपका क्या मिल जाएगा, रिजल्ट मिल जाएगा। समझाता हूं आप सभी लोगों को एक प्यारा सा एग्जाम्पल लेकर के, एक छोटा सा एग्जाम्पल लेकर के इस टाइप को भी आपको बेहतर तरीके से समझा देता हूं। फिर इन सारे कंसेप्ट का यूज करते हुए कुछ ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शंस के, अ, इंटीग्रल का हमें वैल्यू फाइंड करनी है। कुछ, अ, पर्टिकुलर, अ, जैसे tan x, cot x और कॉसेक का हमें नहीं पता ना, उसका हम लोग अभी डेरिवेशन करने वाले हैं। तो एग्जाम्पल देखिए, इंटीग्रेशन ऑफ कॉस एक्स लिख दीजिए और यहाँ sine to the power five x लिख दीजिए। डायरेक्ट रिजल्ट लिखना चाहें तो क्या आएगा बोलो, sine to the power six x आएगा upon six plus c, direct यही आएगा ना, n plus one upon n plus, ये तो आता है। तो देखो अब इसको हम सॉल्व कैसे करेंगे, डायरेक्ट रिजल्ट लिख रहे हैं यार, डायरेक्ट रिजल्ट लिख रहे हैं, आपको समझ में भी आ रहा होगा कैसे। सब्सटीट्यूट करो यहां पर, substituting sine x is equal to t, क्या आएगा, cos x d x equal d t, cos x d x d t हो गया। फाइनली आपको यहां कितना मिलेगा, t to the power five d t, तो t to the power six by six plus c. अब टी की वैल्यू मुझे बताओ, टी का मतलब इसी को तो लिए हो ना, तो sine x to the power six हो जाएगा अपान में सिक्स प्लस सी, जो हम डायरेक्ट यहाँ पर रिजल्ट लिख चुके थे। इन्हीं सारे क्वेश्चंस को ना, जो इतना इजीली मैं आपको बता रहा हूं भैया ना, इन्हीं सारे क्वेश्चंस के लिए सब बहुत परेशान होते हैं, बहुत परेशान होते हैं और इनको देखते ही आप डायरेक्ट आंसर लिख दोगे। आपको इतना बेहतर तरीके से मैं सभी लोगों को समझा रहा हूं। तो ये थ्री फोर रिजल्ट्स आप सभी लोगों को मिल चुके हैं। अब ये जो फोर रिजल्ट्स आप सभी लोगों को मेरे प्यारे बच्चों मिल चुके हैं, इन फोर रिजल्ट्स की हेल्प से हम लोग क्या करने वाले हैं, उन कुछ फार्मूलों का डेरिवेशन करने वाले हैं। फिर धीरे धीरे कर करके हम बहुत ही अच्छे अच्छे क्वेश्चन सॉल्व करेंगे और अपने इस चैप्टर को समाप्ति की तरफ लेकर के चलेंगे। फोर्थ हम लोगों ने क्या सीखा है, एफ डैश एक्स होगा Into f x whole to the power n लगा होगा, तो सॉल्व करने पर हमें मिलेगा f x to the power n plus one upon n plus one plus c. ये बेहतरीन और इंपॉर्टेंट रिजल्ट आप सभी लोगों को यहां से मिले हैं, बेहतरीन और इंपॉर्टेंट रिजल्ट आप सभी लोगों को यहां से मिले हैं, जिसको आप सभी लोगों को ध्यान में रखना है। बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रिजल्ट है, इसको नोट करिए, ऑलवेज रिमेंबर रखिए। अब इनका यूज करते हुए कुछ इंपॉर्टेंट समाकल हम आपको निकालने वाले हैं। Tan x, cot x, sec x और कॉसेक एक्स के समाकल का डेरिवेशन करने वाले हैं, जिनका यूज करते हुए हम लोग क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। इसको सभी लोग नोट कर लीजिए, फिर आगे बढ़ते हैं। अगर लेक्चर आपको पसंद आ रहा है ना, समझ में आ रहा है मेरे प्यारे बच्चों, तो एक बारी आप सभी लोग अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दो यार, और लेक्चर को लाइक नहीं की हो तो लाइक कर दो, और कमेंट सेक्शन में कमेंट करके थोड़ा सा मेरा उत्साहवर्धन करने का प्रयास किया करिए। तो हम लोग करने वाले हैं, देखो क्या क्या, tan x, cot x, sec x एवं कॉसेक एक्स का समाकल फाइंड करने वाले हैं। Integral of tan, cot, sec and cosec लिख देते हैं। इंटीग्रल ऑफ, इंटीग्रल ऑफ किसका किसका निकालने चल रहे हो, tan x, cot x, sec x and cosec x, ये हमें करना है। देखो बाकी सबका इंटीग्रेशन क्या होता है ये हम इसके पहले पढ़ चुके हैं, लेकिन tan x का इंटीग्रेशन क्या होगा, cot x का इंटीग्रेशन क्या होगा, cosec x का क्या होगा, sec x का इंटीग्रेशन क्या होगा, ये हम लोग बाई सब्स्टिट्यूशन मेथड यहाँ पे डिराइव करेंगे। उसके बाद फिर इसका यूज करते हुए हम लोग तरह तरह के क्वेश्चंस को डियर स्टूडेंट्स क्या करेंगे, सॉल्व करेंगे, ठीक ना। आइए समझिएगा, <clears throat> पहला करने चल रहे हैं, first integration of tan x, ध्यान देना सभी लोग, इसको हम लिख सकते हैं साइन एक्स अपान में कॉस एक्स डी एक्स लिख सकते हैं। अब देखो सब्स्टिट्यूट करो, यहां पर लिखेंगे substituting cos x is equal to t, तो इसको डिफ्रेंशिएट करोगे तो minus sine x d x equal d t आएगा। तो अगर हम यहां से साइन एक्स डी एक्स निकालना चाहें तो हमें माइनस डी टी भैया मिल जाएगा। बोलो इतनी बातें सबको समझ में आई। सब्स्टिट्यूशन ही हो रहा है, जो आप सभी लोगों को सिखाया जा, जा, जा चुका है उसे ही सब्स्टिट्यूशन हो रहा है। देयरफॉर ये हमारा जो है, देखो ध्यान से, ये हमारा जो साइन एक्स अपान में ध्यान दो कॉस एक्स डी एक्स है, ये हो क्या गया हमारा, D T minus d t हो गया और अपान में इसको टी लिए थे टी हो गया, समझ आ रहा है। और इसको हम लोग क्या लिख सकते हैं बोलो, ये टेन एक्स ही है। अब इसको देखो माइनस बाहर हो जाएगा, वन अपान टी बचेगा, वन अपान टी बचेगा और डी टी बचेगा। इसको इंटीग्रेट कर दे तो माइनस में log mod of t plus c, बोलो भैया मिलेगा कि नहीं मिलेगा, ध्यान से समझते चलो। तो यहां से आपको क्या मिला, इंटीग्रेशन ऑफ टेन एक्स जो आपको मिला है वो minus log mod of t plus c मिला है। अब टी मतलब कॉस एक्स हो जाएगा, this equal to minus log mod of cos x plus c होगा। अब ये अगर माइनस बाहर जाए तो log mod of cos x की पावर माइनस वन हो सकता है प्लस सी, वो log m to the power m वाला फॉर्म एन वाला, तो इसको वन अपान कॉस एक्स लिख सकते हैं। वन अपान कॉस एक्स लिखेंगे तो ये सेक एक्स हो जाएगा प्लस में सी हो जाएगा। तो ये रिजल्ट आप सभी लोगों को यहां से मिला है जो ध्यान रखना है। फाइनली आपको मिला है कि इंटीग्रेशन ऑफ टेन एक्स जो होगा वो इक्वल होगा हमारा minus log mod of cos x plus c के या log mod of sec x plus c के, ये हमें मिला है और इसे हमें याद रखना है। आगे चल के हम सभी लोग इसको डायरेक्ट यूज करेंगे, आगे चल के हम लोग डियर स्टूडेंट्स इसको क्या करेंगे, डायरेक्ट यूज करेंगे। इसलिए फटाफट से नोट करिए कि टेन एक्स का जो इंटीग्रेशन होता है वो minus log mod of cos x plus c होगा या log mod of sec x plus क्या होगा, सी होगा। क्लियर हो गया। अब आइए हम आपको सॉल्व करा के दिखाते हैं कॉट एक्स का इंटीग्रेशन, ऐसे ही वो भी होगा। Integration of cot x solve करिएगा और समझते चलिएगा हमारे साथ प्यारे बच्चों। इसको हम लिखेंगे कॉस एक्स अपान में साइन एक्स लिख सकते हैं। यहां पर भी हम लोग सब्सटीट्यूट करेंगे sine x is equal to t, differentiate करोगे cos x d x equal क्या आएगा डी टी। देयरफॉर ये आपका जो cos x upon sine x है भैया, ये हमारा क्या होगा, इसको वन अपान टी और क्या होगा डी टी। अब इसका इंटीग्रेशन करेंगे तो log mod of t plus c होगा और ये क्या है, इसका मतलब कॉट एक्स ही तो है। अब टी की वैल्यू रख दो, integration of cot x d x जो है ये होगा लॉग मॉड ऑफ किसको टी लिए थे, साइन एक्स को, तो साइन एक्स हो जाएगा प्लस में सी। इसको चाहें तो हम ऐसे भी लिख सकते हैं, सामने अगर माइनस लगा दें तो log mod of cosec x plus c भी लिख सकते हैं। तो ये दूसरा रिजल्ट आप सभी लोगों को मिल चुका है। जहां जैसी हमें जरूरत पड़ती है वहां वैसा हम सभी लोग भैया यूज करते हैं। तो दो important result by using substitution method, integral of tan x is equal to minus log mod of cos x plus c or log mod of sec x plus c होगा, या दूसरा वाला हमने डिराइव किया कॉट एक्स का जो इंटीग्रेशन है वो log mod of sin x plus c होगा या minus log mod of cosec x plus c होगा। माइनस कैसे हो जा रहा है, प्लस कैसे हो जा रहा है, इस चीज को आप शायद भली भांति समझ रहे होंगे। इसको फटाफट से नोट करिए। अभी मैं आप सभी लोगों को कराने चल रहा हूं भैया किसका, सेक एक्स का और कॉसेक एक्स का इंटीग्रेशन, उसको भी समझेंगे। ये सारे के सारे रिजल्ट ध्यान से बने रखिएगा। ये सारे कंसेप्ट अगर आपको समझ में आ जाएंगे ना भैया, अगर ये कंसेप्ट सारे समझ में आ जाएंगे ना, फिर इंटीग्रेशन आप सभी लोगों को बहुत ही ज्यादा आसान लगने वाला है। एकदम बेहतर धुआंधार तरीके से सारी चीजें आप लोग समझ पाएंगे। समझते चलिए, बने रहिए और टेंशन मत लीजिए। इसको नोट करेंगे आप लोग और आगे बढ़ेंगे। अभी तक जो लोग लेक्चर को लाइक नहीं किए हैं ना, कंजूसी कर रहे हैं, वो सभी लोग फटाफट से लेक्चर को लाइक कर दें, कंजूसी न करें। चलिए अब हम लोग करने हैं इंटीग्रेशन ऑफ सेक एक्स। इसको हम लोग कैसे करेंगे जरा देखिएगा आप सभी लोग। इसको सॉल्व करने के लिए यहां लिखेंगे सेक एक्स, और इसको करने के लिए क्या होता है, sec x plus tan x से भैया न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर दोनों को किया जाता है मल्टीप्लाई। इतना समझ में आया होगा सबको। न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर को दोनों को हमने sec x plus tan x से कर दिया है मल्टीप्लाई। अब क्या करूंगा, यहां लिखूंगा सब्स्टिट्यूटिंग, सब्स्टिट्यूटिंग क्या सब्स्टिट्यूट करना है, sec x plus tan x जो है इसको टी करना है, इसको डिफ्रेंशिएट करिए। सेक एक्स का डिफ्रेंशिएशन क्या होगा बोलो, sec x into tan x होगा, और tan x का आपको पता है सेक स्क्वायर एक्स होगा, और बाद में यहाँ डी एक्स लगा ही देते हैं, इक्वल टू लिख देते हैं डी टी। अब इस पूरे में अगर आप ध्यान दें तो आपको सेक एक्स मिल जाएगा कॉमन, और यहाँ कितना बचेगा बोलो, tan x बचेगा, और प्लस यहाँ कितना बचेगा, सेक एक्स बचेगा, dx equal D T. अब आप ध्यान दो, sec x plus tan x d x पूरे की वैल्यू क्या होगा, dt। ये जो पूरा आपको दिख रहा है ऊपर देखिए ध्यान से, इस चीज को देखिए, sec x into sec x plus tan x, इसको जरा देखिए, ये ये और ये पूरा मिला के dx जो है उसको हमने क्या बना दिया dt, और इसको टी लेट किया है, देयरफॉर हमें क्या मिलेगा, ये हो जाएगा वन अपान टी और क्या हो जाएगा dt। देख रहे हैं ना कितना आसानी से सॉल्व हो गया। अब इसको आप लिखेंगे तो क्या मिलेगा आपको बोलो, log mod of t plus c हो जाएगा। अब इसको अगर हम चाहें तो t का मतलब क्या होगा, sec x plus tan x होगा, तो log mod of sec x plus tan x plus c आप सभी लोगों का क्या हो जाएगा, रिजल्ट हो जाएगा। समझ में आया आप सभी लोगों को। इसको सॉल्व करने पर एक रिजल्ट और आता है भैया, इसको लिखा जाता है log tan pi by four plus x by two.
Pi by four plus x by two. इसको सिंप्लीफाई करोगे तो आपको यही मिलेगा, तो इसको ऐसे भी लिखा जा सकता है। तो दो रिजल्ट आप सभी लोगों को यहाँ पर मिल गया है, जो कि मैं यहाँ पर लिख दे रहा हूँ। ये हमारा इक्वल किसके होगा भैया, log mod of sec x plus tan x plus c, इसी को हम बराबर लिख सकते हैं log mod of tan pi by four plus में एक्स बाई टू। इसको भी आप सिंप्लीफाई करोगे tan ए प्लस बी के फार्मूले से तो आपको रिजल्ट वही मिलेगा, इसलिए इसको यहाँ पर ऐसे लिखा जाता है। नोट कर लीजिएगा आप सभी लोग इसको। अब मैं आप सभी लोगों को सॉल्व कराने चल रहा हूँ कॉसेक एक्स का इंटीग्रेशन। कॉसेक एक्स का इंटीग्रेशन कराने चल रहा हूँ, इसको फटाफट से आप सभी लोग नोट करिए। सेक एक्स का हो गया, अब हम लोग कर लें यहाँ पर कॉसेक एक्स, ठीक है। हम लोग क्या कर लें, कॉसेक एक्स कर लें। उसके बाद हम लोग ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चंस को आसानी से भैया सॉल्व कर पाएंगे, ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चंस को हम लोग आसानी से सॉल्व कर पाएंगे। आइए समझते हैं, इंटीग्रेशन ऑफ कॉसेक एक्स हमें करना है, है ना। कॉसेक एक्स को हमें इंटीग्रेट करना है, कैसे करेंगे जरा देखिएगा आप सभी लोग। वही काम यहाँ पर भी करेंगे, कॉन्जुगेट का यूज करेंगे और इसको सॉल्व करेंगे। कॉन्जुगेट का यूज कैसे करेंगे, यहाँ है आपके पास कॉसेक एक्स ना, तो यहाँ पर cosec x plus cot x से न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर दोनों को हम कर देंगे मल्टीप्लाई, है ना, और इसको हम लेट करेंगे टी, मतलब सब्सटीट्यूट करेंगे। देखिएगा ध्यान से, यहाँ लिखेंगे सब्सटीट्यूटिंग, सब्सटीट्यूटिंग हमने क्या सब्सटीट्यूट किया, cosec x plus cot x is equal to t. इसे आप डिफ्रेंशिएट करो तो इसका डिफरेंस क्या आएगा, minus cosec x into cot x minus cosec square x d x equal d t आ जाएगा। इसमें से माइनस कॉसेक एक्स कॉमन ले लें अगर हम लोग, तो अगर यहाँ से माइनस कॉसेक एक्स कॉमन हो जाएगा तो यहाँ कॉट एक्स बचेगा और प्लस में यहाँ आप देखेंगे तो क्या बचेगा, cosec x d x equal क्या बच जाएगा, डी टी, है ना। तो माइनस को उधर अगर हम भेज दें तो यहाँ से हमें क्या मिलेगा बोलो, कॉसेक एक्स इंटू इसको अरेंज कर लो, cosec x plus cot x d x equal हमें मिल जाएगा माइनस डी टी। ये सारी वैल्यू ला करके हम पुट करेंगे तो देयरफॉर लिख देता हूं मैं इसको, ये आपका जो है पुट करोगे तो कॉसेक एक्स डी एक्स जो है वो इक्वल हो जाएगा माइनस बाहर और one upon t d t के, समझ रहे हैं। तो ये आएगा आपका minus log mod of t plus c. तो minus log mod of t किसको लिए थे आप सभी लोग यहाँ पर, कॉसेक एक्स और प्लस में कॉट एक्स प्लस सी, ये आपका रिजल्ट हो जाएगा। अगर इसको हम लोग सिंप्लीफाई करें अगर इसको हम लोग सिंप्लीफाई करें तो log tan x by two भी आता है, ये ये इक्वल होता है log tan x by two plus c के बराबर। तो इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो यही आ जाएगा, आप चाहे तो करके देख सकते हैं। तो इस चीज़ को आप सभी लोगों को यहाँ पर ध्यान रखना है। तो फाइनली हमें रिजल्ट क्या मिला वो मैं यहाँ पर लिख देता हूँ। हमें रिजल्ट यहाँ पर मिला है कॉसेक एक्स इक्वल होगा माइनस में log mod of cosec x plus में कॉट एक्स, या इसी को हम इक्वल भी लिख सकते हैं log tan x by two plus में सी, ठीक ना। ये दो रिजल्ट आप लोगों को यहाँ से मिले हैं, इनको भी आप सभी लोगों को यहाँ पर नोट करना है। फटाफट से डियर स्टूडेंट्स इसको आप लोग नोट कर लीजिए। बहुत ही इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट रिजल्ट, बहुत ही इंपॉर्टेंट कंसेप्ट हम सभी लोगों ने यहाँ पर डिस्कस किया है। मुझे पूरा भरोसा है कि ये सारे कंसेप्ट आप सभी लोगों को काफ़ी बेहतर तरीके से डियर स्टूडेंट समझ में आए होंगे। सारे कंसेप्ट, सारे लॉजिक आप सभी लोगों को बहुत ही बेहतरीन तरीके से क्लियर हो चुके होंगे। अब इनके बिहाफ पर जिस जिस तरह के क्वेश्चंस हमारे एग्जाम में पूछे जाते हैं या जिनके पूछे जाने की संभावनाएं होती हैं, हम उस तरह के क्वेश्चंस को अब यहाँ पर हम लोग डिस्कस करेंगे और अपने कंसेप्ट को हम लोग ज़्यादा से ज़्यादा डियर स्टूडेंट्स मजबूत करने का प्रयास करेंगे। आज के इस लेक्चर में हम सभी लोगों ने कुछ नए फार्मूलों का भी डेरिवेशन किया है, कुछ नए फार्मूले भी हम सभी लोगों ने डिराइव किए हैं। उन सारे फार्मूलों को आप सभी लोगों को ध्यान रखने की ज़्यादा से ज़्यादा आवश्यकता है। चलिए इसको आप लोग फटाफट से नोट करिए। अब जो कंसेप्ट हम सभी लोगों ने सीख लिया है उन पर थोड़े-थोड़े कुछ क्वेश्चंस की हम लोग प्रैक्टिस कर लें, जिससे हमारा, हमारी जो पकड़ है हमारे इस टॉपिक पर बेहतर तरीके से हो सके और हम बेहतर से बेहतर अंक अपने एग्जाम में प्राप्त कर सकें। बहुत ही इंपॉर्टेंट लेक्चर हो रहा है डियर स्टूडेंट, सारे टॉपिक को ध्यान से समझते चलिएगा, नोट करते चलिएगा। आइए कुछ क्वेश्चंस आप सभी लोगों के साथ हम यहाँ शेयर करने वाले हैं। एक क्वेश्चन देखिएगा आप सभी लोग, इसको हमें सॉल्व करना है। Integration of sec square x upon में three plus four tan x लिखा हुआ है, डी एक्स लिखा हुआ है। आपको बता दें कि ये यूपीबीटीई की तरफ से, बोर्ड ऑफ टेक्निकल एजुकेशन की तरफ से 2002 में ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा जा चुका है। सो ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, मैं आप सभी लोगों को इस क्वेश्चन को सॉल्व करके दिखाने चल रहा हूं, ध्यान दीजिएगा। देखो नीचे वाले को टी सब्स्टिट्यूट करने पर ऊपर वाला आएगा, इसलिए हम यहां जब सोल्यूशन करेंगे तो यहां लिखेंगे, ध्यान देना सभी लोग, substituting three plus four tan x, ध्यान देना सभी लोग, इक्वल टू टी हो जाएगा। डिफ्रेंशिएट करोगे थ्री का डिफ्रेंशिएशन जीरो होगा, फोर का फोर, लेकिन इसका जो है sec square x d x equal d t हो जाएगा। आपको value sec square x d x की चाहिए, तो यहां से एक काम करेंगे, sec square x d x की वैल्यू निकाल लेंगे वन अपान फोर और डी टी। अब इन सारी की सारी वैल्यूज को ध्यान समझना, इन सारी की सारी वैल्यूज को ला करके आप यहां पर क्या करेंगे, पुट कर दीजिए। देन आपको क्या मिलेगा जरा देखेंगे आप सभी लोग। Integration of sec square x upon three plus four Tan x equal क्या होगा, देखना ध्यान से, ये sec square x d x one upon four d t, तो वन अपान फोर बाहर कर लो, वन अपान इस पूरे को टी ले लिए और क्या ले लिए डी टी, तो वन अपान टी का मतलब क्या होगा जानते हैं ना, वन अपान फोर और इसका इंटीग्रेशन होगा log mod of t plus c, तो वन बाई फोर लॉग हो गया और मॉड ऑफ टी की वैल्यू बताएं मुझे आप लोग, टी का मतलब किसको लिट किए थे, इसी को ना, तो three plus four tan x plus में सी, यही आप सभी लोगों का क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। कितना आसान सा क्वेश्चन था, जरा देखें आप सभी लोग, बहुत ही आसान सा, बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन था, लेकिन अगर आपको कंसेप्ट, आपको लॉजिक पता हो तो, अगर आपको कंसेप्ट नहीं पता है, अगर आपको लॉजिक नहीं पता है तो आप इस क्वेश्चन को इजीली सॉल्व नहीं कर पाएंगे। आइए और क्वेश्चन सॉल्व कराते हैं, इसको नोट करिए आप सभी लोग। एक क्वेश्चन और करेंगे बस डियर स्टूडेंट्स, बाकी आप सभी लोगों से बोलेंगे कि थोड़ी प्रैक्टिस करेंगे और नेक्स्ट लेक्चर में हम सभी लोग इस चैप्टर के ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चंस को सॉल्व करके और फिर इस चैप्टर को हम समाप्ति की तरफ लेकर के चलेंगे। आइए देखिए, एक बहुत ही बेहतरीन क्वेश्चन है, ये भी एग्जाम में पूछा जा चुका है। लिखा है साइन इनवर्स एक्स अपान में under root one minus x square d x, ठीक ना, ये भैया 1992 और 90 में दो बार पूछा जा चुका है। आइए सॉल्व करते हैं। देखो जरा, इसको आप चाहो ना तो sine inverse x into one upon under root one minus x square लिख सकते हैं। अब आपको समझ में आ रहा है यहाँ सब्सटीट्यूट क्या करना है, तो लिख दीजिए यहाँ पर सब्सटीट्यूटिंग। क्या सब्सटीट्यूट करोगे sir, sine inverse x equal to t, इसको जब आप इंटीग्रेट करोगे तो क्या आएगा, one upon under root one minus x square d x equal d two हो गया। तो फाइनली आपने क्या देखा, one upon under root one minus square d x क्या हो गया डी टी, और इसको आपने लेट किया था टी, तो देयरफॉर ये आपका जो था क्या, साइन इनवर्स एक्स अपान में under root one minus x square d x जो था वो, इसको तो आपने टी लेट किया दिया था तो ये खत्म हो गया, तो क्या आ गया टी और डी टी आ गया। तो टी का इंटीग्रेशन क्या होगा बोलो, t square by two plus में सी हो जाएगा। तो यहां कुल मिला के आ जाएगा आपके पास साइन इनवर्स एक्स का whole square by two plus में सी। या आप सभी लोगों का यहां पर डियर स्टूडेंट्स क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन था, बहुत ही लॉजिकल क्वेश्चन था, लेकिन आपने देखा कि एग्जाम में दो बार पूछा जा चुका है, इसलिए हमने इस क्वेश्चन को यहाँ पर आप सभी लोगों को सॉल्व करने के लिए कहा और आप सभी लोगों ने इसको समझा और सॉल्व किया। अब डियर स्टूडेंट्स मैं एक काम करता हूं, आज के इस लेक्चर को यहीं पर समाप्त करता हूं। आज के इस लेक्चर को मैं यहीं समाप्त करता हूं। नेक्स्ट लेक्चर में हम इस चैप्टर के जितने भी इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं उन सारे के सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को आपके साथ डिस्कस करूंगा, आपके साथ सॉल्व करूंगा। नेक्स्ट लेक्चर आपका थोड़ा सा लेंदी भी हो सकता है क्योंकि उसमें हम हर एक टाइप के क्वेश्चंस के बारे में डिस्कस करेंगे, हर एक टाइप के क्वेश्चंस को आप सभी लोगों को सॉल्व कराएंगे। लेकिन उसके लिए बहुत ही जरूरी है डियर स्टूडेंट्स इस फर्स्ट लेक्चर में जो फार्मूले, ये आपका जो है सेकेंड लेक्चर होगा, इन लेक्चर में जो आपको फार्मूले बताए गए हैं, जो आपको कंसेप्ट बताए गए हैं, वो सारे कंसेप्ट, वो सारे फार्मूले आप सभी लोगों के बहुत ही बेहतर तरीके से क्लियर हो जाएं, तब आप सभी लोगों को एक्सरसाइज सॉल्व करने में एक अलग ही आनंद आएगा और आपको हर एक चीज हंड्रेड परसेंट तरीके से समझ में भी आई होगी। I hope आज के इस लेक्चर में जो कुछ भी मैंने आपको पढ़ाने का प्रयास किया है, जो कुछ भी मैंने आप सभी लोगों को समझाया है, वो सारी चीजें आप सभी लोगों को हंड्रेड परसेंट समझ में आ गई होंगी। अगर आपको कहीं पर भी किसी प्रकार की कोई भी प्रॉब्लम लगी हो तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके मुझे जरूर बताइएगा। और अगर सब कुछ अच्छा लगा है, अगर अपने दोस्तों के साथ शेयर नहीं किया तो शेयर कर दीजिएगा। बाकी डियर स्टूडेंट्स, आज के इस लेक्चर में बस इतना ही। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर के साथ, नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए शानदार रहिए और पढ़ते रहिए।